हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड का 3rd ODI match जो खेला जाएगा, कैसे कुछ इस मैच के रिलेटेड सारी चीज़ें रह सकती है। पहले दो मैच होने के बाद में अब तीसरे मैच में क्या कुछ चीज़ें होंगी और कौन से चेंजेस हो सकते हैं, कैसे आपके लिए वेन्यू Stats रहेंगे। लाइक आज का जो मैच है वो Melbourne Cricket Ground पर है, जो लाइक अलग ही तरीकों के लिए जाना जाता है, अलग तरीके के मैच के लिए जाना जाता है। तो यहाँ पर आपके लिए कौन से प्लेयर जो है वो काम कर सकते हैं, आ, कौन से प्लेयर्स आपको ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट दे सकते हैं, सारी चीज़ें एक एक करके मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा आखिर तक आपको देखना है, क्योंकि आखिर तक देखोगे ना तो आप लाइक दिक्कत नहीं होगी आपको भी कौन सा प्लेयर कब लेना है और कौन सा प्लेयर कौन सी इनिंग में अच्छा रहता है, कब अच्छी बॉलिंग करता है, किसको आउट कर सकता है। तो लाइक टीम बनाने में ना बड़ी आसानी हो जाती है और जीतने में भी। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड साथ ही साथ आप Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि टीम्स अपडेट्स गिवअवेज काफ़ी सारी चीज़ें आपके लिए वहाँ पर आती है। बात करते हैं अपने मैच की। 8:50 रहेगी इस मैच की डेडलाइन। Melbourne Cricket Ground पर ये जो मैच है वो खेला जाएगा, जो ग्राउंड काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। आपको पता होगा कि Melbourne Cricket Ground की जो बाउंड्रीज है वो काफ़ी बड़ी है। यहाँ पर बाउंड्री से ज़्यादा सिंगल डबल से रन आते हैं। बात की जाए इस ग्राउंड के स्टैटिस्टिक्स की, देखो <laughs> जो पहला odi मैच था ना, फर्स्ट एवर odi match, वो इसी ग्राउंड पर खेला गया था 1971 में। बाकी अभी तक इस ग्राउंड पर 146 मैचेस हो चुके हैं, 72 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 73 जीते बैटिंग सेकंड ने। मतलब ठीक है, जो टीम अच्छा करती है वो जीत जाती है यहाँ पर। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड वाला ऐसा कोई रूल नहीं है। बाकी हालांकि चेज करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है यहाँ पर। बाकी उसके अलावा 223 है यहाँ पर एवरेज स्कोर, काफ़ी कम है क्योंकि कम ही रन बनते हैं। बात की जाए स्कोरिंग पैटर्न की, 200 से नीचे 44 टाइम्स बना है, 200 से 250 के बीच में 65 बना है, 250 से 300 के बीच में भी स्कोर है 24 टाइम्स एंड 300 से ऊपर बहुत कम है, सिर्फ 13 बार 140 मैचेस में। बात करते हैं विकेट्स वगैरह कैसे गिरती है। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाता हूँ, देखो मैं आपको यहाँ पर ना विकेट देखोगे 230 बना है और इंडिया ने चेज कर दिया 234, ठीक है। फोर्टीन ऑफ जैन 2018 को मैच हुआ, ऑस्ट्रेलिया बनाए 304, इंग्लैंड ने चेज कर दिया 300 भी चेज हो गया। उसके बाद में फिफ्टीन ऑफ जैन 2017 को मैच हुआ, 220 बनाया ऑस्ट्रेलिया ने, पाकिस्तान ने उसको भी चेज कर डाला। ऑस्ट्रेलिया अपने ना 3 मैचेस यहाँ पर डिफेंड करते हुए हारी है, सिर्फ उन्होंने एक मैच यहाँ पर डिफेंड करते हुए जीता है। बट सबसे अजीब बात क्या है, 4 मैचेस है पिछले, और वो भी लाइक ऐसे नहीं है 2016 तक के हैं, 2018 में हुआ, 2019 में हुआ, 17 में हुआ, 16 में हुआ एक मैच। चारों ही मैचेस में ऑस्ट्रेलिया ने पहले बैटिंग की, 3 बार हार गए, एक बार डिफेंड सही से कर लिया, न्यूजीलैंड को 147 पर रोल आउट कर दिया। तो अब बात करते हैं जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है, स्पिनर्स के आप विकेट देखोगे, पेसर्स को ऑब्वियसली यहाँ पर विकेट मिल जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया के पीछे से पेसर्स को विकेट नहीं मिलेंगे तो किसको मिलेंगे, ठीक है, वो अलग बात नहीं है। अलग बात है स्पिनर्स की। पहली इनिंग में स्पिनर्स को विकेट है, सेकंड इनिंग में 0।
पहली इनिंग में स्पिनर्स को विकेट है, सेकंड इनिंग में वापस स्पिनर्स को जीरो विकेट है। उसके बाद में 2017 पर चले जाओ चाहे आप, यहाँ पर भी पहली इनिंग में तीन विकेट है स्पिनर्स के, सेकंड इनिंग में जीरो विकेट स्पिनर्स के। उसके बाद में यहाँ पर दो विकेट है, ये भी आपको पता है किसके विकेट है, ये भी किसी मेन स्पिनर के विकेट नहीं थे। यहाँ पर भी ट्रेविस हेड ने पार्ट टाइम बॉलिंग कराई थी और दो विकेट निकाल लिए थे, अदरवाइज यहाँ पर भी विकेट मिलते नहीं स्पिनर को। तो सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को विकेट मिल ही नहीं रहे हैं, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर्स ही रहे हैं हर बार लाइन में। तो जैम्पा पर थोड़ा सा ध्यान रखना आज के लिए। आ, बाकी विकेट वगैरह डेफिनेटली जैम्पा को उतना तो नहीं बोलूँगा कि जीरो जा सकती है, बट हाँ एक दो विकेट निकाल सकते हैं जैम्पा, बट बहुत ज़्यादा उम्मीदें मत रखना, जैसा पिछले मैच में उन्होंने चार विकेट ले ली थी। बात करते हैं उससे आगे आकर कि पिछले चार मैचेस में विकेट्स वगैरह मैंने आपको बताई दी है, पेसर्स की इक्वल रही है विकेट्स 18 और 20 पहली और सेकंड इनिंग में। स्पिनर्स के में डिफरेंस है, फर्स्ट इनिंग में 14 विकेट है और सेकंड में सिर्फ दो विकेट है पिछले चार मैच में। बात करते हैं सीधा प्लेइंग इलेवन की। अब देखो प्लेइंग इलेवन से पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे दूँ प्लेइंग इलेवन का। वो क्या है कि यहाँ पर ना दोनों ही टीम की हालत कुछ ऐसी है कि कुछ भी चेंजेस कर दे रहे हैं, कप्तान तक बाहर बैठ जाते हैं। पिछले मैच में तो जोश बटलर बाहर बैठ गए थे खुद ही, जब इंग्लैंड के प्लेयर्स को रेस्ट ही लेना था तो स्क्वाड में सेलेक्ट क्यों हुए, फिर अच्छे से रेस्ट ही लेते, स्क्वाड में भी सेलेक्ट हो गए, फिर रेस्ट के नाम पर बाहर भी बैठ जाते हैं। पहले मैच में आदिल राशिद वगैरह को बैठा दिया था, सेकंड मैच में खुद जोश भाई बाहर बैठ गए। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी कुछ ना कुछ चेंजेस की वजह से उम्मीद है। आ, बाकी Travis Head Warner I think यहाँ से ओपन करेंगे। दो मैच ऑस्ट्रेलिया बड़ी आसानी से जीत चुकी है, सीरीज उनके हाथ में है, तो चेंजेस करना लाजमी है, ठीक है। हेड और वार्नर करेंगे ओपन। पिछले मैच में ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए, फर्स्ट मैच में काफ़ी सही किया था। उसके बाद में स्टीवन स्मिथ है, दोनों मैचेस लगातार तीन मैचेस सेंचुरी के करीब रहे तीनों स्कोर उनके, और मैं बोलूँगा इवन चार मैच। उसके बाद में मार्नस लबुशन जो है उन्होंने 58 बनाया, हालांकि odi में बहुत कम स्कोर करते हुए दिखते हैं मार्नस लबुशन, बट हाँ यहाँ पर किया और आज के लिए भी हो सकते हैं इंपॉर्टेंट, स्पेशली अगर फर्स्ट बैटिंग आई ना ऑस्ट्रेलिया की तो आप मान सकते हो कि लबुशन से आपको वापस से 40-50 रन के आसपास देखने को मिल जाएंगे। सेकंड बैटिंग में इग्नोर भी कर सकते हो, सेकंड बैटिंग में हो सकता है सेकंड लाइक बैटिंग रहे तो उस केस में आप बॉलर्स को ज़्यादा ले लेना। एलेक्स कैरी कुछ ज़्यादा खास वैसे रहता नहीं इनकी तरफ से, हाँ बट 20-25 रन ये नॉर्मली बना देते हैं हमेशा। उसका बाद मिचेल मार्श है 50 रन और विकेट रहे थे सिर्फ जीरो, दो ही ओवर डाले थे इन्होंने। उसका बाद मार्कस स्टोइनिस है 13 run zero wicket, then Ashton Agar है लाइक जीरो विकेट के साथ में रहे पिछले दो मैचेस है। जोश हेजलवुड आए दो विकेट निकाले। स्टार्क तो लगातार लाइक दो मैचेस हो चुके हैं, एक विकेट पिछले में रहा था, उससे पिछले लाइक चार विकेट रहे थे पिछले में, उससे पहले एक विकेट निकाला था इन्होंने फर्स्ट odi में। जैम्पा की बात की जाए दो मैचेस सात विकेट है जैम्पा के नाम, बट ये ग्राउंड थोड़ा सा अलग हो सकता है जैम्पा के लिए, उतना अच्छा रिकॉर्ड है भी नहीं इनका। तो ये रह सकते हैं कुछ लाइक प्लेइंग इलेवन ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। पूरे 10-10 ओवर कौन डालेगा, एस्टन एगार हुआ, हेजलवुड हुआ, स्टार्क हुआ, जैम्पा हुआ, पूरे 10 ओवर है। उसके बाद में बाकी के जो बचे हुए ओवर्स हैं कहीं ना कहीं वो मार्श स्टोइनिस के बीच में बढ़ सकते हैं, जिसमें स्टोइनिस के स्टोइनिस जो है वो थोड़े से ज़्यादा ओवर डाल के जा सकते हैं, ठीक है।
देन आते इंग्लैंड की तरफ से प्लेइंग इलेवन, तो सबसे जो ज़्यादा चेंजेस हो सकते हैं ना वो इंग्लैंड की टीम में ही हो सकते हैं। अब ये नहीं पता कि इस मैच में भाई किसको बाहर बैठा दे, ठीक है। मेरे हिसाब से ये वाली प्लेइंग इलेवन होनी चाहिए, बट मैं स्टिल बोलूँगा कि सौ परसेंट भाई इंग्लैंड के प्लेइंग इलेवन कुछ भी नहीं है, क्योंकि किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि सेकंड मैच में जोश बटलर खुद बाहर बैठ जाएंगे रेस्ट लेने के लिए, तो वो चीज़ है। तो कुछ भी चेंजेस वगैरह हो सकते हैं। बाकी मैं आपको सभी प्लेयर्स के बारे में बता देता हूँ ताकि कोई भी अगर आ भी जाए ना लाइक टीम में तो आपको ऐसा ना लगे कि आपको उसके बारे में पता नहीं है। जेसन रॉय फिल सोल्ट करेंगे ओपन, उसके बाद में मलान, और इस मैच में हो सकता है सोल्ट की जगह पर विंस को ओपनिंग के लिए भेज दिया जाए, ठीक है। साठ रन बनाए थे वैसे विंस ने पिछली बार। मलान के ऊपर भरोसा दिखा सकते हो, हालांकि एक बार तो जीरो पर हुए, जैसा मैंने मलान का आपको बोला भी था, या तो जीरो या सीधा शतक मार दो, सीधी बात है इसकी तो। उसके बाद में सैम बिलिंग से सेवेंटी वन बने, काफ़ी टाइम बाद लाइक सैम बिलिंग से एक इनिंग आई थी अच्छी। उसके बाद में मोइन अली दस रन एक विकेट रहा था। उसके बाद में क्रिस वोक्स थे, दो विकेट इन्होंने निकाले। Then Liam Dawson wicketless, इनकी जगह पर हो सकता है कि लाइक सैम करन को ही खिला लिया जाए। बाकी मेरे ख्याल से जैसे बॉलिंग सैम करन ने पिछले मैच में की है, बाहर बैठना चाहिए उनको। उसके बाद में डेविड विली है, दो विकेट निकाले थे, और डेविड विली काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं, क्यों? क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर लेता है, और इंग्लैंड की टीम फिलहाल के लिए ऑल आउट हो रही है, तो डेविड विली से आप रन वगैरह की उम्मीद कर सकते हो। उसके बाद में आदिल राशिद है, तीन विकेट निकाले इन्होंने भी। जॉर्डन की बात करूँ तो इनके नाम रहा था एक, और ये बात तो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, लाइक जॉर्डन ने पिछले पिछले मैच में एक विकेट निकाला था, तो जॉर्डन का तो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि आपको odi में ना जॉर्डन इतने ज़्यादा इफेक्टिव कभी भी रहते नहीं है, ठीक है। टी ट्वेंटीज़ में अलग बात है, बट odi में जॉर्डन उतने ज़्यादा विकेट्स वगैरह नहीं निकालते। बाकी इधर से अगर इंपॉर्टेंट पिक्स की बात कीजिए जो आपको टीम में रख लेने चाहिए, सबसे पहला नाम आता है डेविड मलन का, ठीक है। सेकंड वन अगर आप जाना चाहो तो आप विंस के साथ में जा सकते हो, इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे आपके लिए लेना। थर्ड वन इज आप लाइक डेविड विली को बॉलिंग सेक्शन से या फिर आप राशिद को रख सकते हो, ठीक है। Rashid, David Willey and Chris Woakes, तीनों तो नहीं ले पाओगे, ट्राई करना, तीन में से एटलीस्ट आप ये दो तो रख ही लो। पूरे दस दस ओवर कौन कराएगा? राशिद हुआ, डेविड विली हुआ, डोसन हुआ, क्रिस वोक्स हुआ, आई थिंक चालीस। उसके बाद में जॉर्डन और मोइन अली के ओवर कहीं ना कहीं बीच में थोड़े लाइक बांटे जा सकते हैं। जैसे मोइन अली उतनी बॉलिंग नहीं कराएंगे, शुरुआत में वार्नर के लिए बॉलिंग करने आएंगे, उसके बाद तो मेरे को लगता नहीं कि लाइक किसी के लिए भी बॉलिंग वगैरह ये मोइन अली को जो है दी जा सकती है, खुद ही कप्तान है वैसे ये। बात करते हैं बेंच प्लेयर की, बटलर है, स्टोन है, ल्यूक वुड है, सैम करन है। अब कोई भी आ जाएगा इनकी टीम में से। बटलर आए तो बिल्कुल रखना है। ओली स्टोन फिफ्टी फिफ्टी है, सैम करन तो उतना कुछ खास परफॉर्मेंस odi में इनका रहा नहीं था, और ल्यूक वुड के ऊपर थोड़ा भरोसा दिखा सकते हो, हालांकि जीरो विकेट थे इनके पहले मैच में, बट स्टिल थोड़ा भरोसा तो दिखा ही सकते हो अगर आपको पिक करना है टीम में तो। उसके बाद में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से पैट कमिंस, कैमरन ग्रीन और सीन एबट है। तो अब इनमें से कौन आ जाए अंदर कुछ भरोसा नहीं है, <laughs> ठीक है। पैट कमिंस आए तो ले लेना, कैमरन ग्रीन और सीन एबट आए तो वो थोड़ा सा सोचना कि लाइक अगर मैनेज हो पाए टीम में तो रख सकते हो, रिस्की है क्योंकि दोनों ही प्लेयर, कैमरन ग्रीन का भी कुछ भरोसा नहीं, ओपन तो करेगा नहीं, इतना नीचे आएगा, ओवर भी पूरे नहीं डालने वाले, ज़्यादा से ज़्यादा छः ओवर डाल जाएगा, तो वही चीज़ है। इसी वजह से ग्रीन और सीन है बट थोड़ा सा लाइक रिस्की बनेंगे, तो देख लेना, अगर मैनेज हो पाए तो रख लो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, हटा दोगे तो ज़्यादा बेहतर है। बात करते हैं अपने वेन्यू Stats की। तो वेन्यू Stats की जब बात करें तो 120 मैचेस ऑस्ट्रेलिया जो है इस ग्राउंड पर कुल मिलाकर खेल चुके हैं, जिसमें से उन्होंने 74 विन किया, बहुत अच्छा विन रेट है उनका। हालांकि पिछले चार में तीन हारे हैं, बट स्टिल विन रेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। 46 लाइक इधर ऐसे रहे जो हारे हुए हैं। बात करते हैं इंग्लैंड की टीम की, उन्होंने इकतीस खेले हैं, रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा ख़राब है, दस मैचेस हारे, सॉरी दस मैचेस ही जीते और इक्कीस मैचेस ही आपको हारते हुए दिख जाते हैं। तो कहानी थोड़ी सी ख़राब है इंग्लैंड की, तो आई थिंक कि ये सीरीज़ में लाइक ऑस्ट्रेलिया जो है क्लीन स्वीप करने वाली है तीन ज़ीरो से, ठीक है, और ये मैच जीतने के चांसेस है। बाकी इस वेन्यू की अगर मैं बात करूँ तो दस मैचेस खेले स्टीवन स्मिथ ने, जिसमें उन्होंने रन्स बनाए हैं थ्री फिफ्टी थ्री, तकरीबन एवरेज रहा है थर्टी नाइन पॉइंट टू टू का। वहीं बात करते हैं वार्नर की, ग्यारह मैचेस में तीन सौ अड़तालीस रन उनके भी हैं, थर्टी वन का एवरेज है, ज़्यादा बेहतर एवरेज तो लाइक स्टीवन स्मिथ का ही है, बट वार्नर की जो फॉर्म है वो थोड़ी ठीक चल रही है, स्पेशली odi में ज़्यादा बेहतर करते हैं, तो बिल्कुल अगर रखना है तो रख सकते हो। उसके बाद में जैसन रॉय है, एक ही मैच खेला हुआ है ना उन्होंने Melbourne के ग्राउंड पर, उसी में एक सौ अस्सी रन बना दिए थे सीधे। बात करते हैं अपने वेन्यू लीडर जो बॉलिंग सेक्शन से निकल कर आ सकते हैं, मतलब बॉलिंग में से कौन है जो इस ग्राउंड पर अच्छा करता है, तो उसमें सबसे ऊपर नाम आता है इधर से मिचेल स्टार्क का। नौ मैचेस और इक्कीस विकेट्स जो है मिचेल स्टार्क इस ग्राउंड पर अभी तक जो है निकाल चुके हैं। बहुत लाइक अलग ही लेवल का परफॉर्मेंस रहा है स्टार्क का। मोस्टली स्टार्क ऐसा रहता है उनका यहाँ पर कि वो दो तीन विकेट सीधे निकाल कर जाते हैं और विकेट लेस तो बहुत कम गए हैं। अगर आप एवरेज स्ट्राइक रेट देखोगे तो आपको पता चल ही जाएगा। उसके बाद में पैट कमिंस पाँच मैचेस में छः विकेट है, एंड देन यहाँ से मिचेल मार्श है पाँच मैचेस में पाँच विकेट। जैम्पा का कुछ खास रिकॉर्ड यहाँ पर रहता नहीं है। और बॉलिंग सेक्शन में मैं बोलूँगा सिर्फ एक स्टार्क है जिन्होंने इतने ज़्यादा विकेट जो है निकाले हैं करंट स्कोर में से, दोनों टीम्स में से, ठीक है। बाकी और किसी बॉलर के कहीं आसपास भी विकेट नहीं है, अगर आप डिफरेंस आप यहाँ पर जो है देख ही लोगे, ठीक है। तो वो एक चीज़ है, तो इसी वजह से स्टार्क को आप ट्राई कर सकते हो जैसे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आज की टीम में, और कर भी लेना, स्मॉल लीग में करना है तो भी कर सकते हो, ग्रैंड लीग में जाना है तो भी कर सकते हो। बात करते हैं अपने हेड टू हेड मैचेस की। वन फिफ्टी फोर मैचेस हो चुके हैं, एटी सिक्स जीते ऑस्ट्रेलिया ने, सिक्सटी थ्री जीते इधर से। आ, जो लाइक इंग्लैंड की टीम रही है, दो मैचेस टाई, तीन मैच नो रिजल्ट। इस ग्राउंड पर बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया ने बड़े बुरे तरीके से इंग्लैंड को हरा रखा है हमेशा से। सोलह मैचेस ऑस्ट्रेलिया ने इस ग्राउंड पर जीते हैं अगेंस्ट इंग्लैंड, और इंग्लैंड जीत पाई है सिर्फ अब तक सात मैच, आधे भी नहीं हुए ये, मतलब कुछ ज़्यादा ही खराब रिकॉर्ड है। बात करते हैं हेड टू हेड के, सबसे ऊपर आ चुके हैं अब स्टीवन स्मिथ बत्तीस मैचेस में एक हज़ार अड़तीस रन के साथ में, और एवरेज जो है थोड़ा सा बढ़ चुका है, थर्टी एट का हो गया है, जो कि काफ़ी सही है। उसके बाद में जोश बटलर है, खेले तो ले सकते हो विकेट कीपर सेक्शन में से। आई थिंक सैम बिलिंग्स से ज़्यादा बेहतर है। सैम बिलिंग्स की मैं वो एक इनिंग पर तो यार ज़्यादा भरोसा करूँगा नहीं, कभी कभार ही मारता है वैसे भी ना वो। उसके बाद में जैसन रॉय बाईस मैचेस में एट सेवेंटी फोर है, थर्टी नाइन का एवरेज है, एवरेज अच्छा है बट फॉर्म इतनी गई गुजरी है ना, क्या बोले, बस ये दस रन क्रॉस कर जाए उसी में बड़ी लाइक ऐसा होगा ना कि एकदम खुशी हो जाएगी। वार्नर की बात की जाए छब्बीस मैचेस सेवन सेवेंटी एट रन है, थर्टी वन का एवरेज है इनका। एंड then Mitchell Marsh है सोलह मैचेस पाँच सौ चौंतीस रन, थर्टी पॉइंट सिक्स जीरो का एवरेज और ट्रेविस हेड काफ़ी अच्छे हैं, बारह मैच four eighty three run, ninety six highest, forty three point nine zero का एवरेज है। तो ये कुछ आपके लिए हेड टू हेड में प्लेयर्स है। वेन्यू पर आपने देख लिया स्टीवन स्मिथ और यहाँ से मिचेल स्टार्क आपके लिए एकदम बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन से पिक्स अगर आप वेन्यू के हिसाब से देखते हो तो निकल कर आ जाते हैं। दोनों ही प्लेयर की फॉर्म भी काफ़ी अच्छी है। वहीं बात करते हैं हेड टू हेड सेक्शन में, स्टीवन स्मिथ आपके लिए अच्छे हैं, जैसन रॉय रिस्क ले सकते हो ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग के लिए नहीं बोल-, नहीं बोलूँगा कि आप रिस्क लो रॉय के ऊपर, ग्रैंड लीग में ज़रूर ले सकते हो। उसके अलावा वार्नर, स्टीवन स्मिथ हुए, ट्रेविस हेड, ये आपके लिए लाइक बैटिंग सेक्शन से हेड टू हेड से निकल कर आ जाते हैं। बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए, एज यूजुअल आदिल राशिद है पच्चीस मैचेस में पैंतालीस विकेट्स के साथ में। एंड, uh, सजेशन दूंगा राशिद हो चाहे यहाँ से जैम्पा हो, जो भी फर्स्ट बॉलिंग करती है टीम उस टीम का स्पिनर आप रख लेना, ठीक है। जो भी टीम फर्स्ट बॉलिंग कर रही है उस टीम का स्पिनर रख लो, चाहे फिर वो राशिद हो चाहे फिर वो जैम्पा हो, ठीक है। तो पच्चीस मैचेस में पैंतालीस विकेट है इधर से राशिद के। स्टार्क की बात की जाए इक्कीस मैचेस में छत्तीस विकेट, वेन्यू ग्रीन टिक है और हेड टू हेड भी ग्रीन टिक है, फॉर्म अच्छी चली रही है, कैप्टन वाइस कैप्टन वैसे बन गया। उसके बाद में क्रिस वोक्स का भी काफ़ी सही है, बीस मैचेस में बत्तीस विकेट्स है, पिछले मैच में विकेट इन्होंने निकाला ही था। उसके बाद में मोइन अली तेईस मैचेस में उनतीस विकेट्स के साथ में, पैट कमिंस अठारह मैचेस में उनतीस विकेट्स है। जैम्पा की बात की जाए तो इनके नाम भी है कहीं ना कहीं, दस मैचेस में उन्नीस विकेट्स, एवरेज और स्ट्राइक रेट इन सबसे बेहतर है जैम्पा का। बात की जाए अब अपने प्लेयर बैटल कौन कौन से जो है निकल कर आ जाते हैं, तो सब उससे पहले आपके लिए गिव अवे के क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि गिव अवे का क्वेश्चन क्या रह सकता है। तो आज आपको बताना है कि जो स्टीवन स्मिथ है वो कितनी बॉल खेलेंगे और उनको आउट कौन करेगा, ठीक है। तो ये दोनों के जवाब आपको लिखने हैं, आप सीधा लिखना है ना कि स्टीवन स्मिथ इतनी बॉल खेलेंगे और ये प्लेयर उनको आउट करेगा, और अगर वो नॉट आउट रहेंगे तो नॉट आउट लिख देना नीचे, ठीक है। तो वो आपको लिखना है कि कितनी बॉल खेलेंगे और स्टीवन स्मिथ को आउट कौन करेगा। तो जल्दी से बता देना कमेंट सेक्शन में, एडिट मत करना, अदरवाइज फिर डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। मल्टीपल कमेंट्स, मल्टीपल कमेंट्स करोगे तो भी डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। विनर्स वगैरह जो है वो आएंगे इंस्टाग्राम पर, तो फॉलो कर लेना इंस्टाग्राम पर at the rate teams for in Instagram का यूजर नेम है, किसी फेक पर मत पहुंच जाना, ट्वेल्व के प्लस फॉलोअर्स हैं। बात करते हैं अपने प्लेयर बैटल की। जैसन रॉय अगेंस्ट स्टार्क 114 बॉल में 125 रन, पांच बार अपने विकेट दे चुके हैं। हेजलवुड की बात की जाए 36 बॉल में दो बार आउट कर चुके हैं। कमिंस भी 53 बॉल्स में दो बार आउट कर चुके हैं। सबसे बड़ी दिक्कत है इनके लिए स्टार्क, तकरीबन 20 बॉल में एक बार आउट कर देते हैं स्टार्क इनको। उसके बाद में जोश बटलर अगेंस्ट जैम्पा, जो कि ये हाँ, हो भी गए थे लाइक पहले ही मैच में, सैंतीस बॉल में तीन बार अपनी जो विकेट है वो जोश बटलर दे चुके हैं। स्टोइनिस के अगेंस्ट में 76 बॉल 86 रन, दो विकेट, बट ज़्यादा बड़ी दिक्कत कौन है बटलर के लिए, जैम्पा इधर से। सैम बिलिंग्स के लिए भी कहीं ना कहीं जैम्पा ही दिक्कत देते हैं, 69 बॉल में तीन बार जो है जैम्पा भी इनको आउट जो है यहाँ से कर चुके हैं। बात की जाए ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, Marcus Stoinis against Adil Rashid fifty seven, ninety seven balls and पांच बार विकेट। क्रिस वोक्स ने चार बार आउट किया है 58 बॉल में। राशिद से ज़्यादा तो वोक्स से टेंशन है लाइक मार्कस स्टोइनिस को ना। Mitchell Marsh against Adil Rashid चार बार आउट हो चुके हैं। एलेक्स कैरी को तो पहली बॉल पर आउट किया था पिछले मैच में आदिल राशिद ने, 76 बॉल 95 रन और चार बार इनके विकेट ले चुके हैं। डेविड वार्नर के लिए सबसे बड़ी दिक्कत कौन, वोक्स नहीं, मोइन अली। शुरुआत में जो मोइन अली बॉलिंग करने आ जाएंगे, ठीक है, वही सबसे बड़ी दिक्कत है वार्नर के लिए। पिछले मैच में भी वार्नर को अगर आपको ध्यान होगा तो मोइन अली ने ही आउट किया था और आते ही आउट कर दिया था।
अट्ठारह बॉल तेरह रन और तीन बार विकेट ले चुके हैं वार्नर की। स्टीवन स्मिथ की बात की जाए, आदिल राशिद इनका लाइक काफ़ी ठीक है रिकॉर्ड, उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं अगर 108 बॉल में तीन बार आउट है तो। लबुशन जो है वो अगेंस्ट आदिल राशिद थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, चालीस बॉल में सिर्फ उनतीस रन है और दो बार जो अपने विकेट दे चुके हैं। तो ये आपके लिए कुछ प्लेयर बैटल इन सारी चीज़ें निकल कर आ जाती है। स्पेशली मैं वार्नर के लिए बोलूँगा कि कैप्टन वाइस कैप्टन देखो स्टीवन स्मिथ हुए, वार्नर हुए और यहाँ से जो मिचेल स्टार्क है, ये तीनों सेफ पिक है। बट मेरे हिसाब से जो सबसे ज़्यादा सेफ बनता है आपके लिए, जिसमें लाइक कोई ऐसा नहीं है कि आउट हो जाएगा जल्दी या आउट होने के इसके ज़्यादा चांसेस है या फ्लॉप होने के चांसेस है, इसका रिकॉर्ड ख़राब है, ठीक है। तो उस केस में सबसे बढ़िया जो कैप्टन वाइस कैप्टन है वो या तो स्टीवन स्मिथ है या यहाँ से मिचेल स्टार्क है। वार्नर के ऊपर क्या है कि वार्नर रन बनाने के पूरे चांसेस है वार्नर के, बट शुरुआत में क्या है कि मोइन अली आ सकता है। हेड टू हेड रिकॉर्ड जो है वो थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी रहता है, कभी रन बनाते हैं कभी नहीं बनाते, जैसे पहले मैच में बनाए सेकंड में फ्लॉप हो गए, तो वही दिक्कत है वार्नर के साथ में। बाकी ट्राई करना है कर सकते हो आप, बट मेरे हिसाब से Steven Smith and Mitchell Starc ज़्यादा सेफ है। बात कर लेते हैं अपनी सीधा टीम की कि टीम क्या रह सकते हैं। तो विकेट कीपर सेक्शन में अगर जोश बटलर नहीं खेले तो मैं सैम बिलिंग्स को लूंगा। अगर जोश बटलर खेले तो मेरे लिए डिफॉल्ट पिक है वो। बैटिंग सेक्शन में वार्नर है, स्मिथ है, हेड है, लबुशन है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि फर्स्ट बैटिंग करेगी लाइक इधर से जो टीम है ना ऑस्ट्रेलिया, वो फर्स्ट बैटिंग करेगी, तो इसीलिए स्टीवन स्मिथ को कैप्टन एंड साथ ही साथ मैंने लबुशन को लिया है। अगर सेकंड बैटिंग करती है ऑस्ट्रेलिया तो मैं लबुशन की जगह पर एक एक्स्ट्रा बॉलर रख लूँगा, ठीक है, या फिर मिचेल मार्श या स्टोइनिस को। उसके अलावा मेरे पास में मलान है, मोइन अली है, हेजलवुड, स्टार्क और जैम्पा को पिक किया है। यहाँ से मेरे पास में क्रिस वोक्स है। अगर पैट कमिंस आया तो आपको हेजलवुड की जगह पर पैट कमिंस आप लेके चल सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन, कैप्टन हो गया हमारे पास में स्टीवन स्मिथ, वाइस कैप्टन है हमारे पास पे मिचेल स्टार्क, जिनका रिकॉर्ड जो है काफ़ी ज़्यादा सही है। तो ये तो हो जाती है आज के लिए सारी चीज़ एंड टीम्स वगैरह। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप जो कोई मैच की वीडियोस आगे बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ Telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी टीम्स हुए, गिव अवेज हुए, अपडेट्स हुई, सब आपको उधर देखने को मिलता है। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।